नमस्कार मित्रों, माता रानी की जय हो। स्वागत है आपका हमारे YouTube channel पर। मित्रों, आज हम आपको बताएंगे कि एक लौंग से किस प्रकार से होता है vashikaran. तो चलिए शुरू करते हैं, पर ध्यान रहे माताएं बहनें कठिन दिनों में विधि ना करें और विधि करते समय मांस मदिरा का सेवन उस दिन आपको नहीं करना है, इन बातों का ख्याल रखें। मित्रों, आज जो हम आपको विधि बताने जा रहे हैं वो बहुत ही पावरफुल, बहुत ही सटीक और बहुत ही साधारण विधि है। इस विधि को अगर आपने जीवन में एक बार कर लिया तो कभी भी आपको किसी भी प्रकार के तंत्र मंत्र की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। गारंटी से vashikaran होगा, जैसे बताया है वैसे करें, उम्र भर के लिए आपका प्रेमी आपका बन के रहेगा। सामग्री जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख पा रहे हो, आपको एक तो काला मार्कर चाहिए, लाल कलर का मार्कर मत लेना, काले रंग का ही लेना। एक आपको सफेद कागज जिसमें लाइनें वगैरह ना हो, ध्यान रखना, एकदम कोरा कागज आपको लेना है। और एक लौंग, फूल वाली लौंग, खंडित लौंग नहीं लेनी है, फूल वाली लौंग लेनी है। जिस प्रकार से आप स्क्रीन पर देख रहे हो, फूल वाली लौंग, खंडित लौंग इसमें इस्तेमाल नहीं करना। और आपको सिंदूर, केसरिया रंग का जो सिंदूर होता है वो किसी भी पूजन सामग्री की दुकान पे आसानी से आपको मिल जाएगा। ये चार प्रकार की सामग्री आपको लेनी है और अपने सम्मुख रखकर विधि को प्रारंभ करना है। विधि का समय रहेगा किसी भी सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, शनिवार की रात्रि बारह बजे के बाद आपको यह विधि शुरू करनी है। सोमवार, बुधवार, शुक्रवार, शनिवार की रात्रि बारह बजे के पश्चात, बारह से बाद में आप कभी भी कर सकते हो, क्योंकि अर्धरात्रि का समय, अर्धरात्रि का मुहूर्त है, उसमें आपको यह विधि प्रारंभ करनी है। कपड़ा बिछाकर पूर्व दिशा की ओर मुख करके स्नान आदि से निवृत्त होकर शुद्ध तन और मन के साथ, पूरी श्रद्धा के साथ आपको यह विधि शुरू करनी है और पूरी श्रद्धा से इस विधि में मंत्र वगैरह बोलकर इसे संपन्न करना है, जिससे आपको ऐसा अभूतपूर्व रिजल्ट मिलेगा, जीवन भर के लिए आपका प्रेमी आपका दास बन के रहेगा। तो बारह बजे के बाद रात्रि आपको अर्धरात्रि के मुहूर्त में सर्वप्रथम जो कोरा कागज आपने लिया है उसमें आपको अपने प्रेमी का नाम लिखना है, सिर्फ और कुछ नहीं करना। मान लीजिए कोई लड़का है, वो अपनी पत्नी का vashikaran कर रहा है और उसकी पत्नी का नाम है पायल, तो वो सिर्फ इसमें उसका नाम लिखेगा और आपको कुछ नहीं करना है। कोई आपको मंत्र नहीं लिखना, कोई आपको किसी भी प्रकार का चिन्ह नहीं बनाना, सिर्फ आपको इसमें <clears throat> अपने प्रेमी का नाम लिखना है। उसके पश्चात आपको एक फूल वाली लौंग लेनी है, खंडित लौंग नहीं होनी चाहिए। ये जो फूल होता है इस प्रकार की लौंग आपको लेनी है। वीडियो प्रैक्टिकल करके दिखाने का मतलब यही है ताकि आपसे गलती ना हो। उसके बाद आपको इसके चारों ओर ये सिंदूर लगा लेना है, जो केसरिया कलर का सिंदूर है वो आपको इसके चारों ओर लगा लेना है। उसके पश्चात अब आप ये जो कागज आपने इसे इस्तेमाल किया है उसमें इसे डाल लेना है और इसे अच्छे तरीके से फोल्ड कर लेना है। इस कागज में सिर्फ आपको सामने वाले का नाम लिखना है और आपको कुछ नहीं करना। इस प्रकार से आपको इसे अच्छे तरीके से सावधानी से, जो अंदर लौंग है वो टूटनी नहीं चाहिए, ज्यादा इसमें आपको दबाव नहीं देना है और साइड से इसको बंद कर लेना है। इस प्रकार से आपको एक प्रकार से तत्का तैयार कर लेना है। और अब आप इसे रात्रि 12 बजे ही ये सारा काम होना है और 12 बजे के बाद ही आपको ये मंत्र बोलना है। अब हम इसे अभिमंत्रित करेंगे क्योंकि ये साधारण चीजें हैं। हम हर विधि में आपको समझाते हैं कि तंत्र मंत्र आपस में जुड़े हुए हैं। जब तक आप मंत्र नहीं बोलते हो तब तक vashikaran का कोई भी काम सफल नहीं होता है, यानी वो रश्मियां जागृत नहीं हो पाती हैं जो vashikaran का काम करती हैं। सामने वाले पर जाने के बाद, उसके शरीर में जाने के बाद वो रश्मियां ऐसी ताकत बनाती हैं जो अपने पास उस व्यक्ति को लाता है, अपना आकर्षण उस व्यक्ति के अंदर डालता है। तो अब हम इसे अभिमंत्रित करेंगे। इसमें आपको ज्यादा दबाव नहीं देना है और कम दबाव के साथ सरल तरीके से, सीधे तरीके से पकड़कर इसे आपको सीधे हाथ में रखकर अभिमंत्रित करना है। मंत्र बहुत ही साधारण मंत्र है, छोटा मंत्र है, पर बहुत ही पावरफुल मंत्र है। जैसे मंत्र का उच्चारण किया जा रहा है वैसे ही आपको मंत्र का उच्चारण करना है। जिन लोगों को संस्कृत की प्रॉब्लम है पहले इस मंत्र को अच्छे तरीके से रटें, याद करें, उसके बाद में ही आपको विधि में इस्तेमाल करना है। मंत्र का उच्चारण गलत होगा तो फिर दिक्कत हो सकती है। तो जैसे बताया है वैसे ही मंत्र आपको बोलना है। मंत्र का उच्चारण भी करके दिखाएगा, मंत्र की पिक्चर भी आपको चलाकर दिखाई जाएगी। मंत्र सुनिए। ओम क्रीम काली के सामने वाले का नाम वश्यम स्वाहा। ओम क्रीम काली के सामने वाले का नाम वश्यम स्वाहा। ओम क्रीम काली के सामने वाले का नाम वश्यम स्वाहा। काली मैया जो तंत्र विद्या की देवी है, तंत्र विद्या की अधिष्ठात्री कुल देवी है, उनको आप मंत्र में याद करते हुए उनसे आप अपनी मनोकामना पूरी करने के लिए उनके मंत्र के द्वारा उनसे याचना कर रहे हो। ओम क्रीम काली के सामने वाले का नाम वश्यम स्वाहा। और आपको मंत्र काउंटिंग का जो इसमें संख्या नहीं है, इसमें आपको सिर्फ उसके चेहरे को अंतर ध्यान करते हुए, क्योंकि उसकी कोई आइडेंटिटी नाम के अलावा अपन ने इस्तेमाल नहीं की। नाम पायल नाम की, जैसे इस केस में अपन ने पायल का नाम इस्तेमाल किया तो पायल नाम की करोड़ों लड़कियां इंडिया में है, किसका vashikaran होगा? तो यहां पर आपको सामने वाले के चेहरे को अंतर ध्यान करना पड़ेगा। जितना अच्छे से आप उसके चेहरे का अंतर ध्यान करोगे, जितना अच्छे से आप मंत्र का उच्चारण करोगे, इतना पावरफुल vashikaran होगा कि आपका प्रेमी आपके आगे नतमस्तक हो जाएगा, जीवन भर आपसे प्रेम करेगा। जितना प्यार आप उससे करते हो उससे कई गुना ज्यादा प्यार वो आपसे करने लगेगा। यह बहुत ताकतवर विधि है। अंतर्ध्यान की विधियां बहुत ताकतवर होती हैं क्योंकि वो आपके अंतर्मन से जुड़ी हुई होती हैं और बहुत ही पावरफुल परिणाम आपको मिलते हैं। मित्रों, अगर आपको जानकारी पसंद आ रही हो तो हमारे वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो की जानकारी आपको मिलती रहे। और ध्यान रखें कि विधि में किसी भी प्रकार की आपको गलती नहीं करना है, नहीं तो दिक्कत हो सकती है। जैसे बताया है वैसे करें। और अगर आपको किसी भी प्रकार का सवाल या शंका है या कोई भी समस्या आपके जीवन में है तो आप हमें बेझिझक कॉल करें, आपकी सहायता की जाएगी। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। तो आपको 11 मिनट तक, 11 मिनट का अलार्म आपको मोबाइल में या घड़ी में सेट कर लेना है और उसके बाद आपको लगातार ये मंत्र जाप करना है, ओम क्रीम काली के नाम वश्यम स्वाहा, ओम क्रीम काली के सामने वाले का नाम वश्यम स्वाहा। और मंत्र आप धीरे बोलो चाहे जल्दी बोलो, मंत्र में गलती नहीं होनी चाहिए। धीरे धीरे आप मंत्र का उच्चारण करें और सामने वाले का चेहरा इतना अंतर ध्यान करें कि आपको ऐसा लगना चाहिए कि वो भी आपके साथ पूजा में बैठा हुआ है और अपना vashikaran करवाने में मदद कर रहा है। जैसे ही 11 मिनट कंप्लीट हो, आपको इसे अपने तकिए के पास रखकर सो जाना है। तकिए के नीचे नहीं रखना, तकिए के पास रखकर आपको इसे सो जाना है। इस पर किसी भी प्रकार का दबाव नहीं पड़ना चाहिए। और सुबह उठते ही, सुबह उठते ही इसे आपको अपने पास रख लेना है। स्नान आदि से निवृत्त होकर दोपहर 12 बजे के पहले पहले किसी भी बहते हुए पानी में, चाहे वो नदी, नाला, नहर हो, किसी भी बहते हुए, रुके हुए पानी में नहीं, कुएं, बावड़ी, तालाब में नहीं, जो पानी रुका हुआ उसमें आपको नहीं डालना, इसे बहते हुए पानी में। शहरों में बड़े नाले होते हैं जो निरंतर बहते रहते हैं, तो आपको ऐसा अपने समीप देखना है कि ऐसा कौन सा नाला है जो निरंतर बहता रहता है, उसमें आप ये डाल सकते हो। ये उपाय आपको करना है। मान लीजिए आपने ये उपाय सोमवार को किया, तो सोमवार रात्रि आपने ये सब इसे तत्का तैयार करके मंत्र वगैरह बोल के और इसे तकिए के पास रखकर सो गए। और मंगलवार दिन सुबह उठकर 12 बजे के पहले पहले, दोपहर 12 बजे के पहले पहले आपको इसे बहते हुए पानी में डाल देना है। मंगलवार शाम तक आपको ऐसा रिजल्ट मिलेगा जिसकी आपने कल्पना भी नहीं की होगी। जीवन में सिर्फ आपको एक बार उपाय करना है, आपका प्रेमी आपके बारे में सोचने लगेगा, जैसे आप उसके लिए तड़पते हो वैसे वो आपके लिए तड़पने लगेगा। आपकी पुरानी बातें, पुरानी मुलाकातें उसको याद आने लगेंगी और उसे आपको कॉल करना पड़ेगा, आपसे संपर्क करना पड़ेगा। चाहे वो मैसेज करे, चाहे वो किसी व्यक्ति के द्वारा आपसे बात करे, चाहे वो कॉल करे, वो उसकी परेशानी हो जाएगी। फिर आपको बैठ के तमाशा देखना है। बहुत ही ताकतवर vashikaran है और जीवन में सिर्फ एक बार आप इसे कर लीजिए, जैसे हमने बताया है, आपके प्रेमी को आपका बनने से कोई नहीं रोक पाएगा। मित्रों, हम जो भी विधि आपको बताते हैं वो सभी विधियाँ तंत्र अनुसार है, तो जैसे बताया है वैसे करें। पति पत्नी में अनबन या झगड़ा चल रहा है, प्रेमी किसी के बहकावे में है या बुरी संगत में आ गया है, कई साल तक चला हुआ रिश्ता आपसे दूर जा रहा हो, टूट रहा हो, प्रेमी शादी के लिए मना कर रहा हो, रिश्ते में कोई थर्ड पर्सन आने की वजह से आप लोगों में टकराव हो गया हो, कई दिनों से आप कई महीनों से बातचीत नहीं कर रहे हो, तो आप ये विधि करिए।
जीवन भर आपका प्रेमी आपका गुलाम बन के रहेगा और उसे आपके पास आना पड़ेगा, क्योंकि आप उसमें इतना आकर्षण भर दोगे अपने नाम का, जो ये रश्मियां यहां से प्रवाहित होंगी वो सीधा उस इंसान पर लगेंगी जिसका चेहरा आपने अंतर ध्यान किया है। तो उस व्यक्ति को आपसे संपर्क करना पड़ेगा क्योंकि वो आपसे आकर्षित हो जाएगा। बस यही vashikaran होता है। vashikaran का दूसरा नाम आकर्षण है। तो आप पूरी मेहनत से, पूरी श्रद्धा से, पूरे विश्वास से ये उपाय करिए, माता रानी आपको जरूर सफल करेंगी। मित्रों, विधि को लेकर आपके मन में कोई सवाल है या आपसे कोई गलती हो गई है या फिर आप ये विधि आश्रम से करवाना चाहते हो तो हमें बेझिझक संपर्क करें। और मित्रों, आपको एक और बात बता दें कि जब किसी व्यक्ति पर पहले से कर्म होता है तो उस पर किसी भी प्रकार के vashikaran कर्म का असर नहीं होता, चाहे वो हवन vashikaran ही क्यों ना हो। अतः अगर आपको ऐसा लगता है कि आपके प्रेमी पर किसी ने किया कराया करवा दिया है या उस पर किसी प्रकार का जादू टोना है तो आप हमें संपर्क करें। आपको बताया जाएगा कि आपके प्रेमी पर किया कराया है या नहीं, साथ ही उसका समाधान भी किया जाएगा। हमारे संपर्क सूत्र आपकी स्क्रीन पर चल रहे हैं। इसी के साथ जय माता दी मित्रों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के लिए स्क्रीन पर चल रही ज्योतिष से बदले जीवन की पिक्चर को प्रेस करें। आप हमेशा के लिए हमारे साथ जुड़ जाएंगे। जय माता रानी।